नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में April तक 3000 पदों पर होगी बहाली। Bihar के इन महिलाओं को 4 मार्च को राष्ट्रपति करेंगी सम्मानित। Bihar में मक्का और शहद उत्पादकों को भी मिलेगा बाजार। नमन यात्रा में 150 सभाओं को संबोधित करेंगे उपेंद्र कुशवाहा। Sourav Ganguly ने IPL में अपने 5 पसंदीदा खिलाड़ियों के नाम का किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में April तक 3000 पदों पर होगी बहाली। समाज कल्याण विभाग के द्वारा सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी कर कहा गया है कि Bihar में आंगनवाड़ी केंद्रों पर April महीने तक 3000 से अधिक सेविका सहायिका की बहाली की जाएगी। बता दें कि April महीने में होने वाली बहाली नई नियमावली के तहत पूरी की जाएगी। सेविका और सहायिका के चयन के लिए समाज कल्याण विभाग की ओर से मार्गदर्शिका की अधिसूचना जारी कर दी गई है, जिसमें यह साफ बताया गया है कि सेविका एवं सहायिका उम्मीदवार को सिर्फ मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से ही इंटर अथवा समकक्ष उत्तीर्ण होना होगा। ऐसे में अगर उम्मीदवारों का प्रमाण पत्र फर्जी पाया जाता है तो उनके खिलाफ आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। Bihar के इन महिलाओं को 4 मार्च को राष्ट्रपति करेंगी सम्मानित। 4 मार्च को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हाथों Bihar के महिलाओं को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया जाएगा। बता दें कि जिन महिलाओं को सम्मानित किया जाना है उनमें ओडीएफ प्लस पंचायत के लिए पूर्वी चंपारण जिले के बंजरिया प्रखंड के सिसवा पंचायत की तान्या प्रवीण तथा सुपौल जिले के मल्हनी पंचायत की मुखिया सोनम कुमारी का नाम शामिल है। इसी प्रकार बायो वेस्ट मैनेजमेंट के लिए जमुई जिले की कोमल कुमारी का चयन भी किया गया है। इसके अलावा मुखिया बबीता कुमारी तथा बबीता गुप्ता का भी नाम इस सम्मान के लिए चयनित किया गया है। शिक्षक भर्ती को लेकर पूर्णिया रैली में Nitish kumar का बड़ा बयान। बीते दिन पूर्णिया में हुई महागठबंधन की रैली में नियोजित शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा मुख्यमंत्री Nitish kumar के खिलाफ जमकर विरोध किया गया। बता दें कि एक तरफ जहां मुख्यमंत्री Nitish kumar मंच पर से लोगों को संबोधित कर रहे थे, तो वहीं दूसरी ओर नीचे शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा 7वें चरण के शिक्षक नियोजन की मांग करते हुए प्रदर्शन किया जा रहा था। इस दौरान अभ्यर्थियों के द्वारा शोर मचाए जाने पर मुख्यमंत्री Nitish kumar भड़क गए और उन्होंने मंच से ही शिक्षक अभ्यर्थियों से पूछते हुए कहा कि आप लोग क्या बोल रहे हो, आप शिक्षक भर्ती वाली बात मत बोलो और मेरी बात को सुनो। क्या आप लोग को पता भी है कि Bihar में कितने शिक्षकों की बहाली हो चुकी है और कितने शिक्षकों की बहाली उनकी सरकार आगे करने वाली है? इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने मंच पर से ही लोगों को संबोधित करते हुए ऐलान किया कि बहुत जल्द ही Bihar में शिक्षकों की बम्पर बहाली होने वाली है और इसके अलावा मैं यह भी आश्वासन देता हूं कि Bihar में टीचर की सैलरी भी आने वाले समय में बढ़ेगी। विधानसभा सत्र को लेकर सदन के चारों ओर धारा 144 लागू। कल से यानी कि 27 फरवरी से Bihar विधानसभा सत्र की शुरुआत होने वाली है, जिसको लेकर सदर एसडीएम श्रीकांत कुंडलिक खंडलकर की ओर से आदेश जारी कर कहा गया है कि सत्र के दौरान तक सदन के चारों ओर प्रशासन की ओर से धारा 144 लागू कर दी गई है। यानी कि इस दौरान प्रदर्शन, हथियार लेकर चलना, धरना, घेराव आदि सीधे प्रतिबंधित रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar विधानसभा का सत्र 5 April तक संचालित होना है। इसके साथ ही होली जैसे त्योहारों को देखते हुए सत्र में कुछ दिनों की छुट्टी भी निर्धारित की गई है।
Bihar में पचास हजार विद्यार्थियों का न हुआ परीक्षा और न ही लौटाया गया पैसा। राज्य के ऐसे पचास हजार अभ्यर्थी जिन्होंने राष्ट्रीय प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए आवेदन तो किया था, लेकिन न तो उन्होंने इसकी परीक्षा दी और न ही उन्हें एनसीईआरटी के द्वारा पैसे को लौटाया गया। बता दें कि छात्रों के द्वारा आवेदन किए दो साल हो गए हैं, लेकिन अब तक उन्हें आवेदन शुल्क वापस नहीं किया गया है। इसको लेकर छात्र और अभिभावकों के द्वारा बार बार एनसीईआरटी से पूछताछ भी की जा रही है, लेकिन एनसीईआरटी की ओर से इसका कोई जवाब नहीं दिया जा रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा के लिए मई 2021 में आवेदन के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया था और नवंबर 2021 में परीक्षा होनी थी, जिसे एनसीईआरटी के द्वारा रद्द कर दिया गया था, जिसके बाद अब तक इस परीक्षा को नहीं लिया गया है और न ही उसके पैसे लौटाए गए हैं। सीमा पर दो भारतीय इलाके में नेपाली सेना की गतिविधि। Bihar के बेतिया के नवलपरासी के पास नेपाल से सटे दो स्थान नरसही और सुस्ता भारत नेपाल सीमा के लिए तो विवादित मुद्दा बन ही गया है। इसके साथ ही यह देश के लिए भी खतरा बनते जा रहा है, जिसके बाद इस मामले की गंभीरता को देखते हुए Bihar की सशस्त्र सीमा बल इकाई के द्वारा मौजूदा स्थिति के बारे में केंद्रीय गृह मंत्रालय को एक रिपोर्ट भेजी गई है, जिसमें अनुरोध किया गया है कि जल्द ही इस समस्या का समाधान निकाला जाए। इसके अलावा केंद्रीय खुफिया एजेंसी के द्वारा भी इस क्षेत्र को लेकर केंद्र सरकार को रिपोर्ट सौंपी गई है, जिसमें नेपाल के लोगों के बसने और संदिग्ध गतिविधि के बारे में जानकारी दी गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इन रिपोर्ट के आधार पर केंद्र सरकार के द्वारा इस समस्या का समाधान निकालने के लिए पहल की भी शुरुआत कर दी गई है। Bihar में मक्का और शहद उत्पादकों को भी मिलेगा बाजार। वैसे किसान जो मक्का और शहद का उत्पाद करते हैं, अब उन्हें भी बाजार मिलने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar मक्का उत्पादन में अग्रणी राज्यों में से एक है, जहां से मक्का खरीद कर दूसरे राज्यों में व्यापारी ले जाते हैं, लेकिन इस दौरान किसानों को उचित मूल्य नहीं मिल पाता है और साथ ही स्थानीय लोगों को भी महंगे दामों में ही मक्के की खरीदारी करनी पड़ती है। इसी को देखते हुए चौथे कृषि रोड मैप में पशु आहार और स्टार्ट उत्पादन इकाइयां लगाने की कवायद की जा रही है, जिसके की मक्का आधारित पोल्ट्री, खाद्य आहार, मछली चारा जैसे इकाइयों में वृद्धि की जा सकेगी। बता दें कि सरकार की इस कवायद से मक्का उत्पादक जिलों में रोजगार के अवसर में भी बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही सरकार की ओर से शहद प्रसंस्करण के लिए दस सामान्य सुविधा केंद्र की स्थापना का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें प्रतिदिन तीन मीट्रिक टन शहद प्रसंस्करण करने की क्षमता होगी। Bhojpuri सिंगर आशीष राज और विनय अकेला पर FIR दर्ज। भोजपुरी गायक आशीष राज और विनय अकेला के खिलाफ चंडीगढ़ से शास्त्रीय संगीत की पढ़ाई कर रही एक युवती की मां ने प्राथमिकी दर्ज कराई है। दरअसल युवती का कहना है कि इन दोनों कलाकारों के द्वारा युवती को गलत काम करने के लिए मजबूर किया जा रहा था, जिस वजह से पीड़िता मानसिक तौर पर काफी परेशान भी है। बता दें कि इन दोनों कलाकारों के खिलाफ पटना के जक्कनपुर थाने में प्राथमिकी दर्ज करवाई गई है। वह इस मामले को लेकर थाना अध्यक्ष सुदामा प्रसाद सिंह का कहना है कि युवती की मां के द्वारा इस मामले से जुड़े साक्ष्य को भी उपलब्ध कराए गए हैं, जिसके आधार पर ही दोनों कलाकारों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। फिलहाल इस मामले की जांच चल रही है और आरोपितों की तलाश की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पीड़िता मूल रूप से गोपालगंज की रहने वाली है।
Purnia medical college में इस साल से शुरू होगी पढ़ाई। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से अनुरोध किया गया है कि वह Purnia medical college में आए और उस कॉलेज का निरीक्षण करें ताकि इस कॉलेज में मेडिकल की पढ़ाई शुरू की जा सके। बता दें कि अगर इस कॉलेज में मेडिकल की पढ़ाई शुरू हो जाती है तो राज्य में मेडिकल की 150 सीटें बढ़ जाएंगी। मालूम हो कि इससे पहले भी पिछले वर्ष एमसीआई की टीम ने Purnia medical college का दौरा किया था, लेकिन आधारभूत संरचना में कमी और पर्याप्त शिक्षक नहीं होने के कारण इसमें पढ़ाई की शुरुआत करने की अनुमति नहीं दी गई थी, जिसके बाद एक बार फिर से इन सारी कमियों को पूरा कर एमसीआई को कॉलेज के निरीक्षण के लिए अनुरोध किया गया है। अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार एमसीआई की टीम जल्द ही आकर पूर्णिया कॉलेज का दौरा करेगी और कॉलेज में पढ़ाई की शुरुआत करने की अनुमति दे दी जाएगी। गिरफ्त में आया Bihar का रॉबिनहुड। क्राइम ब्रांच के अफसरों ने पुणे से Bihar के रॉबिनहुड मोहम्मद इरफान को चोरी करते हुए पकड़ लिया है। बता दें कि यह वह चोर है जो देश के कई शहरों में वहां के हाई प्रोफाइल इलाके गूगल पर सर्च कर और जैगुआर जैसी महंगी कार में घूमकर चोरी करता है। गिरफ्तारी के दौरान मोहम्मद इरफान के पास से क्राइम ब्रांच के अफसरों के द्वारा वारदात में इस्तेमाल जैगुआर कार और चोरी की गई पिस्टल और सोने के जेवरात बरामद किए गए हैं। इसके साथ ही मोहम्मद इरफान के पास से पुणे में चुराई गई तीन महंगी गाड़ियां और विशाखापट्टनम में चोरी की गई सात महंगी घड़ियां भी बरामद की गई है। मालूम हो कि इरफान बीते माह 28 जनवरी को ही जेल से बाहर आया था। पुलिस द्वारा नीलाम की गई गाड़ी, अब डीएम को देना होगा मुआवजा। Bihar के बेगूसराय से एक बड़ा ही अजीब सा मामला सामने आया है। दरअसल पुलिस के द्वारा उस नई कार को बेच दिया गया जिसमें से केवल 200 एमएल शराब बरामद किए गए थे। बता दें कि अब इस मामले की सुनवाई हाई कोर्ट में की गई है, जिसमें हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश चक्रधारी शरण सिंह की अध्यक्षता वाली खंडपीठ की तरफ से प्रशासन के खिलाफ नाराजगी जताते हुए पूरी नीलामी प्रक्रिया को शराबबंदी कानून के खिलाफ मानते हुए कहा गया कि बेगूसराय के डीएम को इस कार के मालिक को पचास हजार रूपए देने होंगे। इसके साथ ही उस गाड़ी के इंश्योरेंस मूल्य के बराबर भी रकम देनी होगी। इसके अलावा कोर्ट के द्वारा मुख्य सचिव को यह भी निर्देश दिया गया है कि वे इस मामले की जांच करें और जिस भी अफसर की गलती पकड़ी जाती है उसके खिलाफ कार्रवाई करे। नमन यात्रा में डेढ़ सौ सभाओं को संबोधित करेंगे उपेंद्र कुशवाहा। 28 फरवरी से राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा अपनी यात्रा विरासत बचाओ नमन यात्रा की शुरुआत की जा रही है। बता दें कि इस यात्रा को लेकर पार्टी नेता फजल इमाम मल्लिक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यात्रा में उपेंद्र कुशवाहा 200 से ज्यादा सभाओं को संबोधित करने वाले हैं। इसके साथ ही यात्रा मार्ग में पड़ने वाले गांवों में भी उपेंद्र कुशवाहा ग्रामीणों और जनता से सरोकार बनाएंगे और उन्हें संबोधित करेंगे। मालूम हो कि इस यात्रा की शुरुआत भितिहरवा महात्मा गांधी आश्रम पश्चिम चंपारण से की जा रही है। इस दौरान उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा महापुरुषों के स्मारकों पर श्रद्धा सुमन भी अर्पित की जाएगी और फिर कार्यक्रम स्थलों पर सभाओं को संबोधित किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार समिति के द्वारा ऐसे करीब डेढ़ सौ जगहों को चिन्हित किया गया है जहां उपेंद्र कुशवाहा लोगों को संबोधित करते नजर आएंगे।
महागठबंधन की रैली को लेकर बोले दीपांकर भट्टाचार्य। 25 फरवरी यानी कि कल का दिन महागठबंधन सरकार के लिए काफी महत्वपूर्ण रहा। बता दें कि बीते दिन महागठबंधन सरकार की ओर से पूर्णिया में महारैली का आयोजन किया गया था। वहीं रैली के खत्म होने के बाद भाकपा माले के राष्ट्रीय महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य के द्वारा पत्रकारों को संबोधित करते हुए महागठबंधन की रैली को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि महागठबंधन की रैली से जो बात Bihar से बाहर निकल कर गई है, इससे विपक्षी एकता मजबूत होगी। इसके अलावा कांग्रेस का महाधिवेशन होने के बावजूद भी रैली में कांग्रेस पार्टी ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई, जो साफ विपक्षी एकता को दिखाता है। आज के समय में भले ही राजद प्रदेश स्तर की पार्टी है, लेकिन यह देश की एक बड़ी पार्टी है। वहीं भाजपा अब केवल एक व्यक्ति की पार्टी बनकर रह गई है और हर स्तर के चुनाव में बस नरेंद्र मोदी की ही तस्वीर लगाई जाती है। Sourav Ganguly ने IPL में अपने पांच पसंदीदा खिलाड़ियों के नाम का किया खुलासा। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान Sourav Ganguly ने स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए IPL 2023 के लिए अपने पांच मन पसंदीदा खिलाड़ियों के नाम का खुलासा किया है। उनके द्वारा किए गए खुलासे के अनुसार उनके पांच मन पसंदीदा खिलाड़ी में सबसे पहले नंबर पर सूर्य कुमार यादव आते हैं। उसके बाद पृथ्वी शॉ, ऋषभ पंत, ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल के नाम शामिल है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, नुसरत बनो, कुश कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, सानिया प्रवीण, शैलजा कुशवाहा, चंदन कुमार, अखिलेश यादव, मुटू रंगीला, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, शंकर मुखिया, मोहम्मद नौशद राजा, रवि शंकर। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, IPL में आपका मन पसंदीदा टीम कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।